चिकन मेरी फेवरेट डिशों में से एक है और रात के खाने में आज मैंने बनाया था chicken chawal. बहुत आसान तरीके से इस चिकन को मैंने बनाया था, घर के नॉर्मल मसालों से बनके तैयार हो गया था। तो मैंने यहाँ पे एक कप सरसों का तेल डाल के अच्छे से गरम कर लिया है। चिकन का जो फ्लेवर है वो सरसों के तेल में ही निखर के आता है। तड़के में मैंने यहाँ पे दो तेज पत्ता और दो सूखी लाल मिर्ची डाल दिया है और जब ये थोड़ा सा पक गया था तब मैंने यहाँ पे चार बड़े आकार का कटा हुआ प्याज डाल दिया है। प्याज को लंबे आकार में काट के डाला है पतले पतले स्लाइसेस में, ताकि प्याज फटाफट से पक जाए। और गांव में जब हम इस चिकन को बनाते हैं ना तो स्पेशली क्या करते हैं कि तेल में गोटा लहसुन तीन चार डाल देते हैं। लेकिन अभी क्या है ना कि गर्मी का मौसम है और जो लहसुन होता है काफ़ी गर्म होता है, तो यहाँ पे मैंने गोटे लहसुन का इस्तेमाल नहीं किया है। प्याज को मीडियम आंच पे हम तब तक पकाएंगे जब तक कि ये अच्छा सा सुनहरा होना शुरू ना हो जाए। थोड़ी देर बाद यहाँ पे देखिए प्याज अच्छे से गल गया है, प्याज का अनुपात पहले से काफ़ी कम हो गया है और जो प्याज है वो हल्की सी सुनहरी होना शुरू हो गई है। बस इससे ज़्यादा हम नहीं पकाएंगे। अब हम यहाँ पे चिकन डाल देंगे, क्योंकि जब चिकन के साथ प्याज पकेगा तो अच्छे से गल जाएगा। और यहाँ पे पूरा एक किलो मैंने चिकन लिया है। तो अब हमें यहाँ पे करनी है चिकन की भुनाई। तो प्याज के साथ हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और चिकन को पकाएंगे ढक के मीडियम आंच पे कम से कम 10 से 12 मिनट तक, या इसे आपको तब तक पकाना है जब तक कि ये चिकन के ऊपर एक हल्का सा सुनहरा लेयर आना शुरू ना हो जाए। तो जब तक इधर चिकन पक रहा था तब तक मैंने दूसरे चूल्हे पे चावल पकने के लिए रख दिया था ताकि हमारा खाना जल्दी से तैयार हो जाए। तो कुकर का ढक्कन लगा के मैंने एक सीटी लगने के लिए छोड़ दिया है और इधर मैंने चिकन को भी चला लिया है ताकि नीचे से ये कढ़ाई से जले ना। और चिकन ने यहाँ पे ढेर सारा पानी छोड़ दिया है, तो यहाँ पे मैंने इसे दोबारा से ढक दिया था। और तब तक हम क्या करेंगे कि इसके लिए मसाला तैयार कर लेंगे। मसाले में मैंने यहाँ पे दो पोट लहसुन लिया है छील के, एक बड़ी इलायची, दो बड़े चम्मच साबुत जीरा, एक बड़ा चम्मच काली मिर्च, पाँच से छः लौंग, दो इंच अदरक का टुकड़ा। और अगर आप चाहें तो साबुत धनिया भी यहीं पे पीस सकते हैं। साबुत मसाले को पीस के चिकन बनाइएगा, बहुत अच्छा टेस्ट मिलेगा आपको। और अगर नहीं है तो पिसे हुए मसाले का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। तो आवश्यकता अनुसार पानी डाल के मसाले को यहाँ पे मैंने पीस के तैयार कर लिया है। मसाले को यहाँ पे हम ढक के रखेंगे ताकि मसाले की खुशबू ना निकले। और चलते हैं चिकन को चेक करने के लिए। चिकन को पकते हुए यहाँ पे लगभग 10 से 12 मिनट हो गए हैं और अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो प्याज यहाँ पे अच्छे से गल गया है और चिकन जो है वो थोड़ा सा भुन भी गया है। इसके ऊपर एक हल्का सा सुनहरा लेयर आना शुरू हो गया है।
तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि थोड़ा सा नमक डाल देना है। अगर हम चिकन को भुनते समय नमक नहीं डालते हैं तो चिकन फीका फीका सा लगता है और जब हम चिकन बना रहे हैं तो हमें इसे परफेक्ट बनाना है, एक भी हमें इसके अंदर कसर नहीं छोड़नी है। तो नमक को डालने के बाद मैंने गैस का आंच तेज कर दिया था और दो तीन मिनट नमक के साथ चिकन को भुना था ताकि हमारे जो ये पीसेस हैं वो बिल्कुल भी फीके फीके ना लगें। तो देखिए चिकन यहाँ पे अच्छे से भुन गया है और इसका जितना पानी था, मॉइस्चर था, वो भी अच्छे से सूख गया है। तो गैस का आंच धीमा करेंगे और इस स्टेज पे हम मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम पिसा हुआ मसाला डाल देंगे और जार में थोड़ा सा पानी डाल के जो बचा हुआ मसाला है उसे भी निकाल के डाल देंगे। एक छोटा चम्मच यहाँ पे मैं तीखी वाली लाल मिर्ची डाल रही हूँ। मिर्ची आप अपने तीखे के अनुसार इसमें डाल सकते हैं, जितना आप तीखा खाना पसंद करते हैं। एक छोटा चम्मच यहाँ पे आप हल्दी पाउडर डाल दीजिएगा या हल्दी पाउडर आप अपनी आवश्यकता अनुसार इसमें डालें। अब हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर। तो धनिया पाउडर का इस्तेमाल हम इसमें थोड़ा सा ज़्यादा करेंगे, तभी जाके ग्रेवी अच्छी बनती है। तो यहाँ पे मैंने तीन चम्मच धनिया पाउडर डाला है भर के। अब हम यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। तो ध्यान रखिएगा कि चिकन को भुनते समय भी नमक डाला है हमने, तो दो छोटे चम्मच यहाँ पे मैंने और नमक डाला है, आप अपनी आवश्यकता अनुसार डालिएगा। और हाँ, अगर आपके पास कश्मीरी मिर्ची हो तो ज़रूर डाल दीजिएगा, मैंने भी एक चम्मच डाल दिया था, इससे बहुत अच्छा चिकन का कलर आता है। और यहाँ पे मैंने टमाटर नहीं डाला है। मेरे बहुत सारे व्यूवर्स ने मुझे बत-, बोला कि टमाटर डालने से चिकन का स्वाद अच्छा नहीं आता है और bihari chicken जो होता है वो स्पेशली बिना टमाटर के बनाया जाता है। तो आज मैंने भी बिना टमाटर के ही इस चिकन को बनाया था और सच में ये बहुत टेस्टी बन के तैयार हुआ था। तो चिकन के साथ यहाँ पे देखिए मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं, कितना अच्छा यहाँ पे अभी चिकन दिख रहा है, लेकिन अभी पका नहीं है, अभी हमें इसे पकाना है। बिल्कुल धीमी आंच पे ढक के इसे बीस मिनट तक पकने के लिए छोड़ दीजिए। बीस मिनट बाद यहाँ पे मैंने कढ़ाई का ढक्कन हटाया और देखिए किनारे किनारे तेल अलग होने लगा है। अच्छा, चिकन में अगर आप ज़्यादा तेल खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप अपनी आवश्यकता अनुसार तेल डालिएगा, लेकिन चिकन में जब तक हम थोड़ा सा तेल मसाला ऐड नहीं करेंगे तो वो स्वाद कहाँ आएगा, तो कभी-कभी तो डाल ही सकते हैं। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ फ्लेवर के लिए चिकन मसाला पाउडर, अगर आपके पास हो तो ज़रूर डालिएगा, बहुत अच्छा चिकन का टेस्ट आता है। तो एक बड़ा चम्मच यहाँ पे मैंने चिकन मसाला पाउडर डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया था और इसे ढक के धीमी आंच पे मैंने दस मिनट के लिए और छोड़ दिया था। चिकन को पकाते समय थोड़ा सा पेशेंस के साथ पकाइए, चिकन के जो पीसेस हैं बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे, मसालों का जो फ्लेवर है वो पीसेस के अंदर तक जाएगा। बीच-बीच में एक आध बार इसे खोल के हम चलाते भी रहेंगे ताकि जो चिकन है वो कढ़ाई के तले से जले ना। अगर मसाला बर्तन के तले से चिपक रहा है तो आप बीच-बीच में एक दो चम्मच पानी डाल दीजिएगा, मसाला जलेगा भी नहीं और अच्छे से चिकन भुन जाएगा। तो यहाँ पे मैंने क्या किया था कि थोड़ा सा बारीक कटी हुई हरी धनिया के पत्ते डाल के मिक्स कर दिया था और इसे थोड़ी देर और पका लिया था।
चिकन यहाँ पे अच्छे से भुन गया है। तो मैंने क्या किया था कि थोड़े से पीसेस निकाल लिए थे। भुना हुआ चिकन खाने में बहुत अच्छा लगता है और अगर आप भुना हुआ चिकन खाना चाहते हैं तो यहीं पे थोड़ी सी बारीक कटी हुई धनिया के पत्ते डाल दें, गैस बंद करके इसे सर्व करें। लेकिन मैं आज ग्रेवी वाला चिकन बना रही हूँ क्योंकि मुझे चावल के साथ सर्व करना है, तो थोड़ा सा चिकन निकालने के बाद यहाँ पे मैंने पानी डाल दिया है। पानी आप अपनी ग्रेवी के अनुसार इसमें डाल सकते हैं, जितना आप ग्रेवी रखना चाहते हैं, पतला या फिर गाढ़ा। और हाँ, थोड़ा सा ये आपके चिकन के ऊपर निर्भर करता है, कोई कोई चिकन जल्दी पक जाता है क्योंकि अगर चिकन छोटा होगा तो पकने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा, लेकिन अगर बड़ा पीसेस होता है, बड़े चिकन होते हैं तो पकने में थोड़ा सा समय लगता है। तो उसी हिसाब से आप देख लीजिएगा इसे पकाते समय। अब आप यहाँ पे ढक दें और ढक के सात आठ मिनट तक पकने के लिए छोड़ दें। दस मिनट बाद जब मैंने कढ़ाई का ढक्कन हटाया तो आप देख सकते हैं ग्रेवी में उबाल आ रहा है और जो चिकन है वो बहुत अच्छे से पक गया था। मैंने चेक करके देख लिया था, बहुत अच्छे सॉफ्ट पीसेस बन के यहाँ पे तैयार हुए थे। और ग्रेवी की कंसिस्टेंसी आप देख ही सकते हैं। ठंडी होने के बाद ये और गाढ़ी हो जाएगी तो गैस बंद कर देंगे, थोड़ी सी ताज़ा बारीक कटी हुई धनिया के पत्ते डाल देंगे और उसके बाद चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस में। तो ये हमारा बिहारी चिकन और चावल बनके तैयार है। चिकन की और भी कई रेसिपी मैंने अपने चैनल पे डाल रखा है, अगर आप देखना चाहते हैं तो आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। और यहाँ पे मैंने छोटे दाने वाले चावल बनाए हैं क्योंकि मुझे पर्सनली छोटे दाने वाले ही चावल रोज़ खाना पसंद है। बासमती चावल मैं कभी-कभी बनाती हूँ। और चिकन के पीसेस आप देख सकते हैं कितने अच्छे से सॉफ्ट हुए हैं, ग्रेवी कितनी अच्छी दिख रही है। उम्मीद करती हूँ रेसिपी आपको पसंद आई हो। अपने फ्रेंड्स फैमिली में शेयर कीजिएगा। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और ये हमारा डिनर तैयार हो गया है। मैं चलती हूँ अपने परिवार के साथ इसे एंजॉय करने। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।